नमस्कार चतिसगर कोश्वलिया भूमी देख रहे आप आपके साथ मैं हूँ सुटे दिक्षिट बिल्टिंगे शुरुआत करेंगे हैं चानकारी के साथ जो है इसमें दिखे हैं और ऐसे में बतादे के हरेली पर्व के मौके पर दिखी है संस्कृति की अनुठी की ज्यलक सेम हाउस में मेगा आयुजन इसका किया गया है तो फिर आप तब क्वास्व आ रही हैं बतादे मौके मंत्री बुपेश बगेल मौचूद रहे थे तो पारंगपरिक वेशबूचा में उससा के साथ गेड़ी चड़े हैं लोग हरेली तिहार के रंग जो है वो साफतोर पर देखने को मिल रहे संस्कृति किया पर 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 वेशबूचा नसरारी सेम आवास पर इसका फूरा कारिक्रम का युजन किया गया है लोगपर्व हरे मत्री वुपेश पगेल मौजूद थे बता दे इसी के साथ कि पारंगपरिक के वेशबूचा में उससा के साथ गेड़ी यहां पर लोग चड़े हैं सिएम आवास पर मनाया गया है लोग पर्व हरेली जिसका इज़न कई दिनों से इसके तैयारी चल रहे थी और रटारी के तस्वीर हैं अंदर दिख रहा है ऐसे में हरेली पर्व 36 गड़ के लिए काफी एहम हो जाता है और ये तस्फिरें हरेली पर्व से जुड़ी हुई आप दो पहुचा रहे हैं जहां सीम आवास पर ये मनाया गया है सांस्कृतिक रंग यहां पर दिख रहे हैं और हरेली तिहार के रंग में पूरा रंगा हुआ 36 गड़ इस वक्त नजर आ रहा है तो संस्कृतिक के रंग यहां पर दिख रहे हैं और तस्फिरों में साफत अपर नजर आ रहा है सीम भुपीच पगिलबी किस सरीकिसे उस साहित नजर आ रहे हैं तो क्या बड़े क्या बच्चे हर किसी के चहरे पे खुशी दिख रही है हरेली पर पर और ऐसे में तस्फिरें सीम आवाज से आप तक पहुचा रहे हैं सीम आवाज पर बता दे कि पूरे कारेकरम कायुचुन किया गया था यहां पर भारी संख्या में लोग अधिकारी खटा हुए थे अपने परिवार के साथ और यहां पर तमाम पारंपरिक वेशबूशे में लोग नजर आ रहे थे और खुशी उनके चहरे पे साफ तोर पे दिख रही है इसी कबर में जानकारी के साल जादा चुत्रा पटेल हमार से जुड़ चुकी है चुत्रा अभी भी क्या तस्वीर निकल के सामने आ रही है सीमा वावस से कि अधिया जा रहा है अब देख सकते हम यह तस्वीर दिखाते हैं मुख्यमंतर निमास का यहां पर हरीदी तीहार का जो है कि अधिया गया था और यहां पर जूला जूला गेड़ी और जो है खेला गया तो कितने संक्या में यहां पर लोग इखटा हुए थे कौन को निखटा हुआ था क्या कुछ जानकारी कि अधिया था जूला जाता है पहले भासपा काल में जो है स्टिजगर के जनता जो है पोट नहीं पाते थे अब कंगेस वर्चार के आने कि अधिया था जो है कि अधिया था जो है अपने परिवार के साथ जो है इसके और अनिया होता है उसको जो इसकी पुजा क्या जाते हैं जाय माता की पुजा क्याती है और आज जो है अधिया जो है जो है जो है तो बड़े जाते हैं जैसे जामिया किसान करते हैं अपने पुजारों का अगली खबर में आपका रूख करेंगे कपरों में आगे बड़ेंगे चतिषगड़िया ओलंपिक की आज से शुरुवात हुई है पहली तिहार से पारंपरिख खेल से हुई है शुरुवात इस बार 30 लाग से अधिक खिलाडी बिकरेंगे अपना जलवा और बता दे कि छतिसगड़िया ओलम्पिक में 16 खेलों की हुई है इसमें इस परदा चतिसगड़िया ओलम्पिक की आज से हुई है शुरुवात काफी महत्पूर है यह शुरुवात की और बता दे कि पहली तिहार से पारंपरिघेर से हुई है शुरुवात की काफी एम माने जा दिया है तिस गड़िया ओलम्पिक में सोला खेलों में होगी इस पर्दा इस बार तीस लाग से जादा खिलाडी बिखरेंगे अपना जलवा और तिस गड़िया ओलम्पिक की आज चेश शुरुआत हुए जिसकी तस्विरे आप तक पहुंचा रहे हैं पहले तिहार से पारमपिरिक खेल से हुए शुरुआत चुटिस गड़िया ओलम्पिक की आज से शुरुआत हुचुकी है तो स्पीरी लगतार आप तक पहुंचा रहे हैं और इसमें 30 लाग से जादा ऐसे खिलाडी बताये जा रहे हैं जोकि अपना प्रदेशन इस पर करने वाले में जब्ला विखेडने वाले हैं जोकी काफी एहम मानी जा रहे हैं चितिस गड़िया ओलम्पिक में 16 खेलों में होगी इस पर था लगता है चित्रा पतेल बनी हुई है चित्रा आज एक नई शिर्वात भी हुई है ओलम्पिक की अज ब्रामिश चेत्रा नवजे शेत्र में इसका आउजन किया गया है और इसमें जो है चित्रविया लोगों को जो है इसमें बढ़ावा दिया जा रहा है और इसमें शोला साव से लेकर उज्जों है चालिस साल के लोग है बेटी बच्चे अमा अब भुष्ण गुलूरगा और पुरूष्ण सभी इस खेल में भाग लेके तबी को इसमें प्रस्तान दिया जा रहा है और इसमें 16 प्रतार के जिसमें इसमें आठी जुद्ध जञे जोए प्रस्ता आ रहे हैं और जो फस्ता आरहे हैं उनको प्रस्तार नहीं रहा है और जोब अधिया जा आगे बढ़ेंगे लोग पर भरेली तीहार के मौके पर धूम देखने को मिले वह इस मौके पर सीम बगेले प्रदेश वासियों के लिए संदेश जारी करती हुए हरेली तीहार की बधाई और शुप कामनाई दी उन्होंने आगे कहा कि छतिसगर की संस्कृति यहां के उस सवों में प्रमुक्ता से दिखाई देती है धरती माता च्छी फसल की कामना के साथ खेती किसानी से जुड़े और जारू की पूजा की जाती है पारपरिक तरीके से लोग गेड़ी चड़कर हरेली की खुश्या मनाते है जैजवार नमस्कार जम्मो प्रदेश वासिमल्ला हरेली तिहार के गाड़ा गाड़ा बधाई 17 जुलाई को हरेली है या तिहार किसानों के आस और विश्वास का तिहार है युआओं और बच्चों की उमंग का तिहार है माताओं बहनों के उसा का तिहार है आईए हर साल की तरह इस साल भी हम सब मिलकर पूरे जोश खरोश के साथ हरेली किहार मनाए नेता प्रतिप्रक्ष नारायन चंदेल ने 36 गड़ के पारंपरिक तोहर हरेली पर्व की शेत्र एवं प्रदेश के किसान भाईयों और आम नाकरिकों को हार्दिक बधाई और शिपकामना देती हुए कहा कि ये पावन पर्व प्रकिती के प्रतिक रितग्या प्रकट करने का ह खेती किसानी का काम शुरू होने के बाद चारो तरफ प्रकितिक हर्याली के चटा भी खेड़ती है प्रदेश की गाव गाव में इस तोहार को परंपरागत उल्ला सुमंग और उप्सा के साथ मनाया चाता है चटीजगड़ प्रदेश के जमो भाई वहेली मला, किसान भाई मला, जय जोघार Mart वाईवन आज हर्यली के तिहार है हमर चटीजगड़ के संस्कृती से जुड़े है, ये तिहार हमर प्रंपरा से जुड़े है YOUR हर्यली तिहार के प्रति आभार प्रगट करे के तिहारे हैं आज के दिन हमर पूरा 36 गड़ के गाउं गाउं में हमन नर्यल फेके लखेल थां हमन गेडी चर थां हम क्रिसी के जतका खेती किसानी के जतका हमर आउजारे उला बढ़ी आधो मांच के उकर हम पूजा रचना करतां और आज के दिन पूरा हमर 36 गड़ में गाउं गाउं में हर घर में चीला बन थे फरा बन थे आमादमी पार्टी के प्रदेश अदेक्ष कोमल उपेंडी ने बस्तर के एक दिवसी प्रवाज की दोरान दर्बा ब्लोग के चिडपाल में लगबग 2500 लोगों की आमादमी पार्टी में सदस्ता दिलाई जिसकी जानकारी मीडिया सेल ने दी है कोमल उपेंडी ने सभाग को संबोदित करते हैं कि चतिसगर में आज तक बीज़पी और कॉंग्रेस की सरकार रहे बीज़पी और कॉंग्रेस के राज में किसी जनता का कोई भला नहीं हुआ है दोनों पार्टीयों ने जर्फ अपने अपने निताओ को चमकाने का काम किया है पहली बार चतिसगर में लोगों को चमकाने वाली पार्टी आई है और आम लोगों के भविष्चे को चमकाने और जनता के जिवन को स्राल बनाने के लिए आई है लोगों के भविष्चे को जाडू से चमकाना है जाडू से सभी जूटे पार्टी को साफ करना है MCB जिले के सालीह ग्राम में कर्म गोगेश्वर धाम जहां भगवान शंकर का बहुत ही पुराला मंदिर है जहां लोग दूर दूर से जश्वन करने के लिया आते हैं मंदिर के पास ही जड़ना है और ये श्यत्र चारों तरफ से पहाडों से घिरा हुआ है जहां प्राकितिक अपनी सुंदर्ता विखेड कर्म गोगेश्वर धाम मंदिर जहां लोगों करने आते हैं यहां आने वालों को जरणा दिखकर बार बार आते हैं वही हसिया नदी जो उचे पहाडों से गिरती है जिसको देखने से मानों किसी हिल स्टेशन में आ गए हो तरह से शत्रीज़गार में कॉंग्रेस की सरकार वनने के वाद से देखेंगे आपने आप निशी द्रूप से जो रास्ता सुलब हुआ है कि अखक प्रया से पहले यहां पर लोग आ नहीं जा पाते हैं क्योंकि यहां पर उबर खाबार रास्ता था पहारी रास्ता था लेकिन पर जब इसे मंदिर का में नहीं हुए है कॉंट गोल सन उनिशनों सतासी में ये के कष्टिनी वांसी थे उन्हों ने इस जगह को आकर के देखा था और यहां पर गांवालों समिर्व कर sub rusty कि यह मनूंदीर बनाने लाइक भी जगह है यह जलब पर्फात की देख कर के इसके बाद उन्हों ने गाम वालों से मिल करके अपना कुछ यहां मंदिर के लिए समान बौरी डार्ट रेलबे स्टेशन से सिमेंट है कीप पथर है उस सब ला करके नहां पर स्थापित किये उनका कुछ रहा हो गाए नदी में डूप जाने से तीन बच्चियों की मौत हो ग तुट्तनन के वज़े से गड़े बन गए है जिसमें डूपने से बच्चियों की जान चले गए नारास लोगों ने जमकर प्रदेशन किया है जिसके बाद पुलिस और प्रश्यासन की टीम मौक्त पर पहुंचियों और नारास लोगों को समझाने में जूट चुकी है बस्तर की अतिहासिक धरोवर दलपत सागर के संरक्षन के लिए चलाय जारी स्वच्चता महा भ्यान में रविवार को जगडलपूर नगर की सभी वर के लोगों ने सक्रिये सहबागिता निभाई इस दोरान कलेक्टर श्री विजे दयाराम सहित महापो श्रीमती सफीरा साहू और जनप्रतिनिदियों नगर निगम आयुक्त श्री के इस पेकरा के साथ अन्य अधिकारियों समाज सेवी संगचनों के साथ ही आम नागरिकों ने साफसफाई कारे में हिस्सा लेकर स्विच् करने के लिए बैक्टरियल इबॉल डालते गए और बतादे सीएम आवास पा लोग पर भरेली मनाया गया सीएम बोपेच पगल क्या कुछ कह रहें आपको सुनवाते हैं तो आप सब्सक्राइब बहुत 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 बढ़ाई और यहां पधारे आदर ने राजेश्री मंत राम सुंदर दास जी आदर ने प्रदीप चोवी जी आदर ने इनन्त कुमार साही जी राजेब दिवारी जी बहुत इस्यान हमर् आदर ने रामकुकार सिंग जी भाई प्रमोज जी भाई मेहंदर शाबड़ा जी तेल घानी बोर्ड के अध्यक्ष भाई संदीप जी बाबरा जी सुकला जी अजय साहो जी बिलासपूर के महापर तका है आदर ने आदर जी आरेन वर्मा भी दिखा थे साकामरी बोर्ड के अध्याक्ष रामकुमार पटेल भी नोगवर्मा चंदराकर जी ओती द्यवांगां जी भी दिखा थे एती आदर्णे हमार बहुत बरिष्ट विदायक पूर मंत्री आदर्णे सत्नरायन सर्मा जी लश्मा चंद्राकर जी प्रदीप सर्मा जी गिरीज देवंगन जी किरन मैं नायग जी अमुरु परवार के सबसदस मना हैं लईका पिछका सहीं सब्जन यहां उपस्थी थे तो और सा थी कलाकार मन भी है यहां के बहुत दन्माने नागरिक मन भी उपस्थी थे अधिकारी मन भी अभी अभी अमर जीद भगजी यहां से की से कावर के राजना अंगा मुला पूकट डिव्टी लगे हैं सुकला जी भी पीछु को दिल दिखा थे हैं ना हमर सिरपूर के प्रिसी विभाग पसुदन विभाग पंचायत विभाग के सवधकारी मन उपस्थी थे बहुत सुंदर यह सजाय भी है हमारे भी है अब हमर संचालक महोदा बहुत बढ़िया महोल भी बनाक रखे कलाकार मन बें इंतिजार करत दुजार ठक गिस सुनाई हरेली तिहार हम डूंगर कर ले धनेजबिया तक आ है सुनवानी जी तक है सब साथी मन आ है धनेजय दिखाते बहुत सब साथी मन है पत्रकार संग्वारी मन भी बहुत उसा से आ है हरेली तिहार के वल गेड़ी चड़े तिहार नो है हरेली तिहार मनायबर सबसे जरूरी कोई भी तिहार मनायबर तो मन में उसा होना चाहिए और उसा बनायबर फूल वातवरन हम अलाद देख आउस करता है और वातवरन बन थे जब किसान के मजदूर के घर में सम्रिध्धी आते कोकरगर खुशाली दे घर में पैसा के कोई तकलीप नहीं होना चाहिए अनाज के कोई तकलीप नहीं होना चाहिए पसुधन के अभाव नहीं होना चीए तब ये तिहार प्मनाथन हमन और पौने पांच बच्छर में हम अच्छितित गड़ सरकार किसान मन के माथा में जिन चिंता के लकीर रहा है करज़ के बोज़स दबे रहा है काकरुस मिले तो भले राम रमुवल हो जातरी से कहरे में मुस्कान लाय के कोशिज करें लेकिन माथम ये चिंतक लकीर रहतें सब कहानी लबयान कर देते हैं किसानमन के हालात का है फुकरमन के परिस्थिती का है आज किसानमन सम्रिद भी हो थे किसान मन के संख्या भी बाढ़ गे रगवा बाढ़ गे उत्पादन बाढ़ गे अब तो बीस क्विंटल बेजबो सोज के किसान मन अत्का खूसे किकर कोई कल पना नहीं कि जा सका है तो आउसकता ही बात करी से एक वाता औरन देखे और लगातार हर छेत्रे में हमनों वाता औरन बनाया के प्रयास किसान मजदूर गाउं सहर काहमर अद्वासी मन जेमन लगून पच्खरीदा तरी से मौहल सड़क में बेज़ ठेक देतरी से हाज वो मौहल चाली सब पचास रुपें बिका थे तेहंदू पत्ता चार हजार पति मानक बोरा के दर से बिका थे तो वहाँ खुशाली के माहौल फिर भूमी स्विक नायोजना बर लाएन हमन साथ हजार रुपया सालाना देथन उकरो घर में गरीब के घर में भी वहाँ आगे बढ़े हूँ तीस्ते हर बढ़ियस मना सके दिवारी मना सके हरेली मना सके गोधन नयायोजना गव माता के गव गववन्स के हमन सेवा करन लेकिन वो कर सांस सांस हमन अर्थ बेवसा सुधारे भी काम करत लगातार प्रयास आज बहुत सांस हमर संग्वारी मन बता थे कि दुदुद पादन बाढ़ गे प्राक्रितिक खेती के तरफ लोगन बढ़ा थे आमदनी भी बढ़ा थे तो एक बाता औरन वोकरो बनाए कोशिश तीसरा अब यहरेली इक्तिहार सब राउत मन जा के घर में नीम के डारा खोज थे नीम के डारा खोजेक पीछेक उद्देश का है कि बरसात होते थे बहुत अकन कीट पतंगा थे बहुत अकन बिमारी फैल थे यह जे नीम है तेने प्रती के उकर से हमला लड़ाई लड़ना है ते कर ते घर में गवठान में सब जगा गुर्रा में सब जगा नीम के डारा खोजे जाते मच्छर भगाया अबर वहीं मेर कंडल सिप्चादिस छे ना सिफ्चादियाँ वा मिनीम पात्तिल डार दे मच्छर औपिटानुबण भाग जाते ते कर यह प्रती के हमरे नीम सारा खोचे के ताकि हमना वर्सा जनी जन बिमारी है थे कर से बच सकान वो कर तयारी हमार होना चीए किसान मन अपन जटे क्रिसी अजार होकर पूजा करते कावर के उकरे भरोसा खेद के जोताई करते बाउत करते ब्यासी करते वो जतका किसी आउजार है वोकर पूजा और आज जतेग भी जेकरगर भी गाय है वो सब जन लोंदी खावावत है और लोंदी खावावा के गव मातास आसिरवाद लेते कि हमर यहाँ धन्य धाने से परपूर्ण रहा है यह हमर चत्तिस गड़ के पहली तिहार साल के वोकर शुरुवात आज हो है यह जिन चत्तिस गड़ में जिन समरिद्धी के रस्ता में चल पड़े है यह हम अल्ला अव बढ़ाना है यह सपनल हमर पूर्खा मन देखरी स्यान मन देखे रहे हैं कि समरी ते चत्तिस गड़ा बनना चीए अभी चत्तिस गड़ा में बहुत काम कर एक आउसकता है बहुत आगे ले जाना है चत्तिस गड़ा में गरीबी नहीं होने चीए बुक्मरी के सवाले ने उठे सब घर 35 किलो चावल दे थां तो उकर सवाले ने होना चाहिए सब लस्वास तक लाव मिला है शिक्षा बर हमर पूरा प्रदेश बर स्वामी आत्मान अंग्रेजी स्कूल के ऐसे भीड़ चला थे कि एक सीठे ते कर पीछे दस दस पंद्रा पंद्रा आयो दन तो शिक्षा के तरफ हमरो लईका मन देश दुनिया हम जाके छ सरकार के दर अस्वास थे स्विक्षा है रोजगार है और सबसे बड़े बात है कि हमरे 36 गड़िया संस्कृती है हमरे विश्विश परंपरा पहचान है वोला आगे बढ़ाया वर लगातार सरकार काम करते हरेली तिहार से सुरू हो है हरेली चुटी तीजा पोरा के चुटी कर्मा जायनती के चुटी छड़ पूजा के चुटी चरशरा पुन्य के चुटी अभी नव अगस्त के विश्वाद वासी दिवस मनाई वोकरो चुटी तो हरेली तिहार परपे सेम भूपेश पकेल कहरे थे कि 36 गर को और आगे ले जाना है ताकि कोई भी गरी भी ना बचे आया पे भूग मरी तर दूर दूर तक दिखे बिना 25 कुल चावल हर शेत्र में देना है हर लोगों को देना हर परिवार को देना है तो फिलाल के लिए बिलेटर में इतना ही खबरे लगातार जा रही है देखते रहे इंडिया वोईस